इन डिटेल्ड आज का ट्रेड हम डिस्कस करेंगे आपके साथ VOLUME के flows, volume structures, price structures, higher और लोअर टाइम फ्रेम की रीडिंग। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Hello traders and welcome to the studio. Torrent Pharma को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं एंड जब से ट्रेड एग्जीक्यूट किया है इस प्राइस ने, इस स्टॉक ने एक भी बार डाउन मूव दिखाया ही नहीं, ये अप साइड की तरफ ही चलता चला जा रहा है। एंड इसका टारगेट अभी एक्सटेंड करके हम लगभग तीन, तीन हज़ार एक सौ पंद्रह तो हो जाएगा, तीन हज़ार एक सौ दस, तीन हज़ार एक सौ दस तक रखेंगे। यहाँ पर एक्सपेक्टेड है क्योंकि जिस तरह से VOLUME सारी और प्राइस जिस स्पीड से भाग रहा है वो थ्री थ्री वन ज़ीरो तक में भी चांस है कि पहुँचना चाहिए। ऐसा होने की संभावना इसलिए भी ज़्यादा है क्योंकि वॉल्यूम्स के फ्लो बढ़ रहे हैं। ट्रेड बुक ओपन करते अपनी। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट, अच्छा एक चीज़ और, फाइव सिक्सटी वन क्वान्टिटी के साथ में हम टोरेंट फार्मा को ट्रेड कर रहे हैं। अब से हमने अपने रिस्क को बढ़ा करके थ्री थाउजेंड से फाइव थाउजेंड कर दिया है। जितने भी ट्रेड हम आगे अपलोड करेंगे, जो भी ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे, वीडियोस आएंगे, आप देखोगे उसमें जो रिस्क रहेगा एंट्री और स्टॉप लॉस के बीच की जो दूरी है उसको आप डिवाइड कर लेना, आपको समझ में जाएगा रिस्क हमारा कितना है। सो फाइव थाउजेंड रुपीज़ का रिस्क है। इस वक्त का जो प्रॉफिट है करीब twenty seven thousand, twenty eight thousand crore का चल रहा है। अब ये रिस्क कैपेसिटी ना अपनी धीरे धीरे ही बढ़ाना, अचानक से पाँच हज़ार, अचानक से दस हज़ार मत कर देना, छोटे से शुरुआत करना। बहुत स्पीड से मूव आ रहा है। इसके पीछे का एनालिसिस क्या है, डेली टाइम फ्रेम की रीडिंग्स क्या है, लोअर टाइम फ्रेम की रीडिंग्स क्या है, एंड ये ट्रेड है ये कौन सा ट्रेड है। लाइक जनरली हम लोग इसे ब्रेकआउट ट्रेड बोलते हैं। सो ब्रेकआउट ट्रेड एग्जीक्यूट करने के पीछे का रीज़न क्या होता है, लॉजिक क्या होता है उसके पीछे का, एक एक चीज़ अभी हम डिस्कस करेंगे। इसका स्टॉप लॉस, इसकी एंट्री, टारगेट पॉइंट्स, और इसके अलावा जो हमारा ओवरऑल कॉम्बिनेशन रहा है हायर और लोअर टाइम फ्रेम के बीच में, इसमें पूरा प्रोसेस क्या रहेगा। अभी कम रिस्क की हम आपसे बात कर रहे थे, याद रखना ऑप्शन से जितना हो सके दूर रहना और जितने समय तक हो सके दूर रहना। जब तक इक्विटी में प्रॉफिटेबल ना बन जाओ ऑप्शंस को मत छूना, ऑप्शंस को ट्रेड मत करना। इक्विटीज़ को जब आप ट्रेड करोगे तो दो सौ तीन सौ रुपये के रिस्क के रिस्क के साथ शुरुआत करना। हमारी भी जो शुरुआत हुई थी फाइव हंड्रेड रुपीज़ से शुरुआत हुई थी, अब जाकर के फाइव थाउजेंड तक हम पहुँचे। सो फाइव थाउजेंड रुपीज़ का ये ट्रेड है। अच्छा दूसरा, अभी ऑर्डर बुक हम ओपन करेंगे अपने। सो ऑर्डर बुक में आप देखना कि किस टाइम पर हमने ट्रेड एग्जीक्यूट कर करीब फाइव सिक्सटी वन क्वान्टिटीज़ हैं, three two four nine point six zero पर एग्जीक्यूशन हमने लगाए थे, सारे हमको उस जगह पर मिल गए थे मॉर्निंग में दस बजकर छः मिनट पर, और जस्ट उसके तुरंत बाद ही हमने नाइन फोर्टी फाइव की कैंडल के लो पर हमने करीब टेन ट्वेंटी सिक्स पर अपना स्टॉप लॉस लगा दिया एंड अभी भी हम उसको होल्ड कर रहे हैं। टारगेट जब तक नहीं मिलेगा हम बाहर नहीं निकलेंगे। या तो हमको हमारा स्टॉप लॉस चाहिए या तो हमको हमारा टारगेट चाहिए। हमने बाई कर लिया, प्राइस ऊपर जा रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन जैसे ही वो नीचे की तरफ आता है होश नहीं रहता है कि करें क्या, क्या करें, माउस किधर क्लिक करें, राइट बटन क्लिक करें, लेफ्ट बटन क्लिक करें, किधर चले जाएं।
लेकिन जैसे ही फिर से वो ऊपर की तरफ जा रहा है, फिर से खुश हो जाते हैं। इन सारी सिचुएशंस को टैकल करके, हैंडल करके थोड़ा सा ऊपर बढ़ो, रिलैक्स होकर के बैठो, या तो स्टॉप लॉस या टारगेट। अब ये अपने टारगेट के पास पहुंचने वाला है ना, तो यहाँ से भी ड्रामा दिखाएगा। हो सकता है प्राइस इसी जगह से थोड़ा बहुत मूव साइडवेज करे। ये जो ग्रीन वाली आप कैंडल देख रहे हो इसमें, क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक बाइंग क्लाइमैक्स बना है, प्लस वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए हैं हमारी एक ही कैंडल के अंदर। एक ही ब्रेकआउट होगा, हो सकता है प्राइस अपसाइड की तरफ में फटाक से टारगेट ऐसे मिल जाए। फिलहाल तो हम होल्ड करेंगे, इतनी जल्दी टारगेट में भी नहीं मिलेगा क्योंकि प्राइस यहाँ से थोड़ा बहुत साइडवेज होने के चांसेस दिखा रहा है। एक तो यहाँ पर थे, प्राइस ने ब्रेकआउट कर दिया इस वाली कैंडल से, तो प्राइस सीधे अपसाइड की तरफ चला गया। फिर से यहाँ पर हुए, यहाँ पर देखो वापस से प्राइस के ब्रेकआउट हुए, लेकिन इस ब्रेकआउट ने क्या दिखाया है, प्राइस एक रेंज के अंदर हाई VOLUME के साथ में, तो मे बी चांस है प्राइस ऐसे साइड में मूव करे या तो फिर बाहर निकलेगा तो अचानक से निकल जाएगा। इस तरह के मूव्स एक्सपेक्टेड हैं। करते रहोगे ट्रेड ना तो समझ में आने लगा। अभी ट्रेड्स आप कंटिन्यू करते रहिए, चाल समझ में आएगी, कैंडल्स के बनने का तरीका समझ में आएगा, एक स्टॉक का बिहेवियर समझ में आएगा। टोरेंट फार्मा वैसा नहीं है जैसे एक्सिस बैंक है, एक्सिस बैंक वैसा नहीं जैसे एसबीआई चलता है, एसबीआई वैसा नहीं जैसे एसीसी चलता है, एसीसी ऐसा नहीं है जैसा जुबिलेंट फूड चलता है। सभी स्टॉक्स का अपना अपना नेचर है। फिलहाल हम लोग डे टाइम फ्रेम पर आएंगे एंड कैंडल बाई कैंडल इसको समझने की कोशिश करेंगे। अगर हमने ये ट्रेड एग्जीक्यूट किया तो क्यों किया है, क्या देख करके ट्रेड एग्जीक्यूट किया है। अभी इन लाइंस को हम डिलीट करते हैं। प्राइस ने लास्ट टाइम कुछ इस तरह का मूव दिखाया था हमारे लेवल्स पर, यहाँ पर जाकर के प्राइस वापस से डाउन साइड की तरफ गिर रहा था। वॉल्यूम्स पर आप गौर करोगे तो प्राइस जैसे ही हमारे लेवल्स को टच कर रहा था, रेजिस्टेंस को टच कर रहा था, इसमें वॉल्यूम्स के लगातार ब्रेकआउट हो रहे थे। VOLUME ब्रेकआउट क्या दिखाते हैं, हमारे किसी भी लेवल की स्ट्रांगनेस को दिखा कि हम जिस लेवल पर ट्रेड एग्जीक्यूट करना चाह रहे हैं वहां पर अगर वॉल्यूम्स के लगातार आपको ब्रेकआउट्स दिख रहे हैं, इसका मतलब कि वो लेवल आपका बहुत स्ट्रांग है। अब प्राइस ने यहाँ से इस जगह से रेजिस्टेंस दिखाया, ठीक है। एक कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग हमने काफी दिन पहले आपको बताया था कि प्राइस हमारा एक रेंज में रुका हुआ है। एक तो होता है कि प्राइस फिर बाहर की तरफ निकल गया, लेकिन ये बाहर की तरफ निकला नहीं, ना ही अप साइड की तरफ ना ही डाउन साइड की तरफ, ये एक रेंज में एक बड़ी सी कैंडल बनी, इसके बाद में एक और इनसाइड बार बन गई बेबी कैंडल। बट वॉल्यूम्स क्या हुए हैं कि जो बड़ी वाली कैंडल थी इसकी VOLUME कम है, कंपेयर अगर हम करते हैं सेकंड वाली VOLUME, सेकंड कैंडल की VOLUME, इसकी VOLUME में ज्यादा मिलती है। इसको समझिएगा कि जो बड़ी वाली कैंडल उसकी VOLUME कम है और जो छोटी कैंडल उसकी VOLUME ज्यादा है। इसे कहते हैं डाइवर्सन, या फिर प्राइस किसी भी एक रेंज में जब बहुत ज्यादा पावर इनपुट करता है अपने, तो इस तरह की वॉल्यूम्स क्रिएट होती है। या तो गैप अप कर देगा अगले दिन, गैप डाउन कर देगा अगले दिन, क्योंकि इस, इस कैंडल में काफी सारी स्ट्रेंथ हो जाती है। क्योंकि प्राइस को मूव करने के लिए तो दो ही चीजें चाहिए, वॉल्यूम्स आएंगे प्राइस मूव करेगा, वॉल्यूम्स आई हैं प्राइस मूव नहीं, क्या मतलब कि प्राइस मूवमेंट्स बाकी हैं अभी। इस फॉर्मेट को याद रखिए, काफी बार हमने पहले भी आपको बताया और आज भी हम बताए। तो एक बड़ी सी कैंडल, इसके बाद में जो VOLUME है ज्यादा है, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट नहीं बट प्राइस के ब्रेकआउट नहीं। हमें क्या ट्रेड करना है, प्राइस के ब्रेकआउट। ये जिधर भी निकलेगा बहुत अच्छा बहुत प्यारा मूव देगा। अभी अप साइड की तरफ जा रहा है, डाउन साइड की तरफ जा रहा है, ये हमें पढ़ना होता है रीड करना होता है, ट्रेंड आइडेंटिफिकेशंस लेने होते हैं। ये भी नहीं कि प्राइस ऊपर जा रहा है तो बाई कर दोगे, नहीं, हमें यहाँ पर प्रॉपर एंट्रीज का कंफर्मेशन चाहिए, हमको हमारे स्टॉप लॉसेस चाहिए। डाउन साइड की तरफ भी जा रहा है तो हमको हमारे प्रॉपर एंट्री के कंफर्मेशन और स्टॉप लॉसेस चाहिए। यहाँ पर हमने अपना एक रेजिस्टेंस ड्रॉ कर लिया। इस रेजिस्टेंस के बाद में प्राइस जैसे ही हमारा अपसाइड की तरफ गया, इसके जाने का तरीका, अब इमेजिन करो आप कि प्राइस आपका रेजिस्टेंस पर है। अब प्राइस हमारा प्राइस हमारा एक रेजिस्टेंस पर है, वॉल्यूम्स के लगातार ब्रेकआउट हो रहे हैं यहाँ पर। इन वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट को आप ऐसे समझो लाइक कि ये अपना एक स्ट्रक्चर है, प्राइस बिल्कुल सेम उसी जगह पर है जहां से लास्ट टाइम इसने डाउन साइड की तरफ के मूव्स दिखाए थे और वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए थे। वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट ने ये तो कंफर्म कर दिया कि लेवल हमारा स्ट्रॉन्ग है, एक काफी इंपॉर्टेंट एरिया है। एंड प्राइस हमारा वापस उसी जगह पर पहुंचा और अप साइड की तरफ हमारे रेजिस्टेंस पर जाने के बाद में इसने स्ट्रक्चर्स कौन से फॉर्म किए, ये वाले। मतलब प्राइस हमारा एक रेंज के अंदर ही है, बट उसकी जो वॉल्यूम्स हैं वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए। क्या अगर यहाँ से प्राइस हमारा अप साइड की तरफ निकला तो इसे डबल स्ट्रेंथ मिलती है। एक तो हमारा हायर टाइम फ्रेम का रेजिस्टेंस, दूसरा हमारे ये कैंडल फॉर्म्स जहां पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होगा और प्राइस के ब्रेकआउट नहीं हुए। मतलब कि अगर आपको ये ट्रेड मिला तो ये बहुत अच्छा मूव दिखा देगा। एंड यही रीजन भी होते हैं जब किसी स्टॉक को आप ट्रेड करने बैठोगे, देखते हो कि बहुत बड़ा मूव आ रहा है या वन डायरेक्शन मूव आ रहा है, तो यही सारे चांसेस होते हैं, इस तरह के ही सिम्टम्स। तो ये तो एक ड्राइंग हो गई। अभी आप चार्ट्स पर चल के समझो, वहाँ और अच्छे से समझ में आएगा। जैसे देखिए यहाँ काम करने के लिए आपको अपने पॉइंट ऑफ एक्शंस चाहिए कि जैसे हमारा एक पॉइंट ऑफ एक्शन ये ये वाला एरिया, यहाँ पर क्या हुआ है, पॉइंट ऑफ एक्शन का मतलब कि प्राइस एक ही जगह से रिजेक्ट होकर के अगेन एंड अगेन अपसाइड की तरफ भाग रहा है या तो फिर गिर रहा है, जैसे यहाँ पर हो रहा है, ये ये और ये, ठीक है। इस एक जगह पर देखो, यहाँ पर भी ऐसे ही हुआ है कि प्राइस नीचे गिरा है, अगेन देखो प्राइस उसी जगह पर आया है। अब आप कहिए कि यहाँ पर ट्रेड कर दें, यहाँ पर ट्रेड कर दें, इस एक जगह पर ट्रेड कर दें या यहाँ पर ट्रेड कर दें, तो नहीं, हमको हमारे पॉइंट ऑफ एक्शन चाहिए कि जहाँ पर प्राइस हमारा टच होगा बार बार, हम अपने पॉइंट ऑफ एक्शन पर ही काम करेंगे। यहाँ से ट्रेड्स के सक्सेस होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो हमें ये तो समझ में आ गया कि प्राइस हमारे एक रेजिस्टेंस पर है। ओके, अब इस रेजिस्टेंस पर हरकत क्या हो रही है, किस तरह से प्राइस रिएक्ट कर रहा है। एक तो खुली निगाह से हम लोग देखते हैं नेकेड आइज से, ये हमारा रेजिस्टेंस एरिया है। प्राइस ने डाउन साइड की तरफ ब्रेकआउट किया, अगेन अप साइड की तरफ जा रहा है, फिर से नीचे की तरफ गिर रहा है, फिर ऊपर जा रहा है, फिर नीचे की तरफ गिर रहा है, मतलब कि प्राइस यहाँ से रिजेक्ट हो रहा है। अब यहाँ पर अगर हम कंफर्मेशन लेते हैं अपने वॉल्यूम्स की, तो वॉल्यूम्स क्या कर रही हैं कि प्राइस हमारे जैसे यहाँ पर गया वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, यहाँ पर देखो इस एक जगह पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट। प्राइस जब जो हमारे लेवल को टच कर रहा है, जैसे कि यहाँ पर देखो टच किया, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट ये दिखाने कि हमारे एरिया स्ट्रॉन्ग। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, एक रेजिस्टेंस और वॉल्यूम्स के देखो ब्रेकआउट हो रहा है। एक ही ग्रीन वाली कैंडल हमारी बन रही है, इसके बाद में ये रेड कैंडल है। अभी जो हमने ड्राइंग की थी उसमें कुछ इस तरह की ड्राइंग थी कि प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ जा रहा है, ये भी सेम एरिया है, सेम तरह के कॉन्सेप्ट हैं और ये भी सेम है। कॉमन क्या है, वॉल्यूम्स का लगातार बढ़ना, ये ध्यान देने वाली बात है। तो वॉल्यूम्स देखो लगातार बढ़ रहे हैं, यहाँ पर भी देखो वॉल्यूम्स लगातार बढ़ रहे हैं। अब अगर स्ट्रेंथ है तो प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ निकल जाए, लेकिन इस ग्रीन वाली कैंडल के अंदर ही देखिए कितनी ज़्यादा वॉल्यूम्स बढ़ी है, बट प्राइस का ब्रेकआउट नहीं हुआ। एक होता है इंटरनल स्ट्रक्चर, मतलब स्ट्रक्चर के अंदर अगर कोई स्ट्रक्चर फॉर्म होता है कि जैसे ये मदर कैंडल हमारी बन रही है, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं। अब यहाँ पर देखो एक और मदर कैंडल बन, मदर कैंडल के अंदर भी एक मदर कैंडल, ये वाली, यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं। अगर हम अपना एरिया मार्क करेंगे तो यही वाला तो एरिया होगा, या तो हम इस सत्ताईस नवंबर की कैंडल का या तो हम हाई मार्क कर लें ये वाली, तो भी हम वहीं पर पहुंचेंगे। अगर आपको ये मार्क नहीं करना है तो फिर आप प्रीवियस एरिया मार्क कर लो, जैसे कि ये वाला पॉइंट मार्क कर लो, ये भी तो हमारा प्रीवियस रेजिस्टेंस ही है, यहाँ से हम लोग काम कर लेंगे। पॉइंट ऑफ एक्शन हमारे यही रहेंगे। तो हमने क्या मार्क किया है, एक मदर कैंडल का हाई मार्क किया जिसमें प्राइस हमारा ब्रेकआउट नहीं कर पा रहे हैं एंड वॉल्यूम्स के लगातार ब्रेकआउट हो रहे हैं। ये एक एरिया हमने देख लिया। अब यहाँ से हमें समझ में आ गया कि ये हमारा पॉइंट ऑफ एक्शन है, ये हमारा एक एरिया है। अब रीडिंग्स की बारी आती है। रीडिंग्स में क्या होगा, सारी मार्किंग हम रिमूव कर देते हैं। चलिए, यहाँ शुरुआत जो आप करोगे वो स्विंग से करोगे। Swings in the sense price up side से कहीं से गिरा होगा और ये डाउन साइड की तरफ आया। अगेन देखो इसने एक हाई लगाया, फिर से एक ये लो लगा दिया। अगेन क्या हुआ, एक हाई यहाँ पर लगा। अब आप अपनी जो रीडिंग शुरू करोगे वो इन पॉइंट से ही करोगे। ब्रेकआउट होने से पहले के स्ट्रक्चर्स क्या होते, कैसे कोई एक ब्रेकआउट सक्सेसफुल हो सकता है, इसकी प्रोबेबिलिटीज को हम लोग कैसे बढ़ा सकते हैं या पहले से ही कैसे पहचान सकते पहचान सकते हैं का मतलब ये नहीं कि जब हम इस कॉन्सेप्ट का यूज करें तो हंड्रेड परसेंट ब्रेकआउट हो ही जाएगा, लेकिन हाँ चांसेस बढ़ जाते कंपेरेटिवली। अगर आप किसी इंडिकेटर का यूज कर रहे हो या ऑप्शंस वगैरह, देखो ऑप्शंस की बात, ऑप्शन से जैसे हम हर बार कहते हैं ऑप्शन से जितना हो सके दूर रहो, जितना हो सके दूर। अभी एक लास्ट वीडियो हमने अपना अपलोड किया था, करीब फोर्टी फोर्टी टू थाउजेंड के अराउंड का प्रॉफिट था, शायद इससे भी ज्यादा था। हम उसमें ऑप्शन ट्रेड करें, लेकिन हम बार बार कह रहे हैं कि ऑप्शन से दूर रहो, ऑप्शंस बिल्कुल भी ट्रेड मत करो। जब तक आप इक्विटी में प्रॉफिटेबल नहीं हो जाते ऑप्शंस को ट्रेड मत करो, सिवाय नुकसान के, सिवाय बर्बादी के, सिवाय डिप्रेशन के, सिवाय परेशानी के, सिवाय समस्याओं के, और कुछ नहीं होना है वहाँ पर। हमारे पास कॉल आते तो लोग परेशान होते, रोते, अरे वो लोग कौन है, उनके पास कहने को शब्द नहीं होते। किसी ने लोन ले रखा है, किसी ने अपने पर्सनल जिसका पैसा, जिसकी सेविंग्स थी वो सेविंग सारी चली गई, अपनी चीज़ें बेच दी, सब कुछ कर दिया, वो ऑप्शंस में है। सही चीज़ अगर बताई जा रही तो उस पर ध्यान नहीं है किसी का। अगर हम आपसे बीस बार बोल रहे हैं कि नहीं ऑप्शंस को ट्रेड नहीं करना है तो नहीं करना है, ये बात अगर आप मेरे कहने से मान जाओगे तो अच्छी बात है, वरना मार्केट मार्केट नहीं कहती कि आप मानो, वो तो कहती है लाओ पैसा, हम तो बैठे हुए ही हैं। कैश सेगमेंट में काम करो। अगर आपको price Action को पढ़ना है, वॉल्यूम्स को पढ़ना है, कैश सेगमेंट में काम करो। जितनी चीज़ें हम बता रहे हैं, समझा रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, प्रैक्टिस करा रहे हैं, उसकी प्रैक्टिस करो। Price Action पढ़ना अगर समझ के ना तो दुनिया की कोई मार्केट ट्रेड कर लो। एक बार इक्विटी में सबसे पहले प्रॉफिटेबल तो बनो। हम ये नहीं कह रहे कि ऑप्शंस मत करो, लेकिन एक समय से पहले भी अगर आप ऑप्शन शुरू कर दोगे तो ये तो खराब है, ये बहुत खराब। ऊपर से आप तब ऑप्शंस को ट्रेड करने जा रहे हो जबकि आप इक्विटीज को समझते ही नहीं, Price Action को समझते ही नहीं, तब अगर ट्रेड एग्जीक्यूट करने जा रहे हो वो तो और भी ज्यादा डेंजरस। तो पहले इक्विटी को अच्छे से समझ लो। आने वाले समय में हम आपको ऑप्शंस दिखाएंगे ट्रेड करते हुए। मे बी चांस हो सकता है हफ्ते में एक या दो वीडियो आपको, एक वीडियो हम एक्सपायरी पर, जब निफ्टी की एक्सपायरी होगी तब हम आपको एक वीडियो ऑप्शन का ट्रेड करके दिखाएं, उसको देखो, समझो, लेकिन क्या मेहनत है उसके ऊपर। ऐसे ही नहीं कि एक ही रात में किसी ने आपको स्ट्रेटजी बता दी, दस वीडियोस रिकॉर्डेड भेज दी, आपने देख लिया और ऑप्शन ट्रेड करने बैठ गए। नहीं होता है ऐसे।
सालों की मेहनत चाहिए इस फिलहाल, ये सारी बातें अलग। हम रीडिंग्स ऐसे करेंगे, उन रीडिंग्स पर ध्यान देना। अब स्विंग से आप मार्किंग शुरू करते हैं हम लोग। एक ये लो हमने मार्क किया, एक ये वाला लो मार्क, अगेन हम एक स्विंग हाई मार्क कर। अब किसी भी स्विंग पर बनी हुई कैंडल का हाई अगर रेजिस्टेंस है तो लो एक सपोर्ट होता है, या फिर किसी भी स्विंग लो पर बनी हुई कैंडल का लो एक सपोर्ट है तो हाई एक रेजिस्टेंस होता है। ये वाला रेजिस्टेंस और ये वाला रेजिस्टेंस लगभग लगभग पास में ही है। यहाँ पर क्या हो रहा है, ये ग्रीन वाली कैंडल का लो हमारा सपोर्ट और हाई। आप ये देखो इस स्विंग के पास में जो कैंडल्स फॉर्म हुई है इन्होंने क्या इंपैक्ट छोड़ा है, चार्ट्स के ऊपर क्या इंपैक्ट छोड़ा है। सारी मार्किंग हम रिमूव कर दें। हमने सिर्फ इस ब्लैक वाली कैंडल का लो मार्क, देखो यहाँ पर हो क्या रहा है, लो एंड हाई हम मार्क कि प्राइस अप से डाउन साइड की तरफ गिरा यहाँ पर एंड ये ऊपर की तरफ चला गया, वापस से प्राइस हमारा नीचे गिर गया। देखो फिर से इस ब्लैक वाली कैंडल की रेंज के अंदर मार्केट आई है। ओके, जैसे प्राइस रेंज के अंदर आया, ये स्विंग पर बनी कैंडल है अपनी। अब आप देखिए प्राइस जब तक इस वाली कैंडल के नीचे है ये डाउन साइड की तरफ ही है, फिर से यहाँ ये अप साइड की तरफ चला। प्राइस हमारा स्विंग पर बनी हुई कैंडल की रेंज के अंदर चला गया विद VOLUME. और ये कहां से अप साइड की तरफ गया है, प्राइस ने एक स्विंग लगाया, एक स्विंग लो लगाया, एक स्विंग हाई लगाया। अभी जो स्विंग लो लग रहा है ये किस जगह पर लग रहा है, अगर हम बैक करके देख रहे हैं तो प्राइस का उसी जगह पर एक रिजेक्शन और है कि इसने यहीं से एक अप साइड की जर्नी दिखाई थी, वापस से लो पर आया एंड प्राइस हमारा। अब हमारी एक बात अच्छे से याद रखना, अगर आपको किसी स्टॉक को बाई करना है, इवन डेरिवेटिव्स को भी अगर ट्रेड करना, तो देखो कि प्राइस हमारा स्ट्रांग है या वीक है, ये देखने की कुछ निशानी होती है, ये देखने के कुछ सिम्टम्स होते हैं। ब्रेकआउट होने से पहले के कुछ सिम्टम्स होते हैं, उन सिम्टम्स को हम लोग हायर टाइम फ्रेम से कोरिलेट कर, यूं ही नहीं आंख बंद कर। तो हम एक चीज तो ये देख रहे हैं कि प्राइस हमारा 3052 जो कि प्रीवियस सपोर्ट था वहां से रिजेक्ट हुआ अपसाइड की तरफ। अब अगर इसे वीक होना है तो हमारी इस वाली कैंडल की रेंज के नीचे जाकर के ट्रेड करना होगा, लेकिन क्या हो रहा है, प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ जा रहा है। थोड़ा सा दिमाग लगाओ, देखो ये सिर्फ बातें और कहानियां नहीं है। अगर आप चार्ट्स को पढ़ोगे तो यही तरीका होता है पढ़ने, कोई इंडिकेटर आपको नहीं बता सकता, कोई भी इंडिकेटर आपको नहीं बता सकता, आपको खुद के लॉजिक्स लगाने पड़े। अगर इंडिकेटर से सारी चीजें बता लेते ना तो वो सब कुछ मैकेनिकल है, काउंटेड है। फिर जो रोबोट्स हैं वो आपसे अच्छा ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। फिर stock market को रोबोट्स चला रहे होते हैं या ह्यूमन साइकोलॉजी काम करती है। आप कितनी भी अच्छी तरह से अच्छी तरह के लोगो बना लो, मार्केट को हमेशा एक पर्सन ही चलाएगा, एक इंसान ही चलाएगा। कोई भी चीज़ जो प्री प्लान्ड है, कैलकुलेटेड है, आगे चल करके, क्योंकि मार्केट प्री प्लान नहीं है, कुछ भी हो सकता है, आपको अपना दिमाग ही लगाना पड़ेगा इसके। तो जब हम कैंडल्स को पढ़ने की, चार्ट्स को समझने की बात करें तो फिर आपको ऐसे ही समझना होगा, एक एक कैंडल उठानी होगी, उन्हें पढ़ना पड़ेगा। अब जैसे इस ब्लैक वाली कैंडल ने स्विंग हाई लगाया था, है ना, प्राइस हमारा इस रेंज के नीचे ट्रेड कर रहा है, यहाँ पर एक सपोर्ट था, प्राइस इस सपोर्ट के ऊपर है। अब अगर इसे वीक होना तो इस वाली रेंज के नीचे चला जाए, अगर इसे स्ट्रांग होना तो फिर क्या करना होगा, इस कैंडल की रेंज के अंदर जाना होगा। समझ में आ रहा है? अब देखिए यहाँ पर क्या हुआ, प्राइस हमारी रेंज के अंदर चला गया ऊपर की तरफ। अब अप साइड की तरफ जाकर के क्या हरकत कर रहा है, प्राइस इस सपोर्ट से सपोर्ट लिया है दो बार और ये तीसरी। मे भी हो सकता है कि गलती से इसने अपसाइड की तरफ ओपनिंग दे दी हो, गैप अप, प्राइस को अगर गिरना है तो फिर ये नीचे की तरफ गिर जाए, लेकिन ये गिर नहीं रहा, ये यहाँ से इसने सपोर्ट ले लिया। अब एक मेजर कंफर्मेशन और अब एक बात तो ये समझ में आ गई कि टोरेंट फार्मा स्ट्रॉन्ग। अब हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, आज के दिन तक हमें पहुंचना पड़ेगा रीडिंग्स करते करते। देखो प्राइस क्या कर रहा है, लो को प्रोटेक्ट कर रहा है, क्या कर रहा है, लो को प्रोटेक्ट, क्या कर रहा है, लो को प्रोटेक्ट कर रहा है। जूम इन किया, लो ऊपर की तरफ, लो अपसाइड की तरफ, लो अप, प्राइस ऊपर बढ़ रहा है। एंड यहाँ पर क्या हो रहा है, हाई क्या कर रहा है, हाई तो ब्रेक नहीं हो रहा है, हाई भी नीचे की तरफ शिफ्ट हो रहा है, ये भी नीचे की तरफ, ये भी नीचे की तरफ, ये भी नीचे की तरफ, हाई नीचे की तरफ। अगर लो अपसाइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, प्राइस अपने सपोर्ट से सपोर्ट लेकर के अपसाइड की तरफ जा रहा है। जिस कैंडल ने स्विंग लगाया था इस स्विंग की रेंज के अंदर मार्केट आकर के ट्रेड कर रही है। हमें ब्रेकआउट कौन से कैंडल के चाहिए, इस स्विंग हाई की कैंडल के ब्रेकआउट चाहिए। अब हमें ये देखना होगा कि इस कैंडल की रेंज के अंदर मार्केट क्या कर रही है। तो हम ये देख रहे हैं कि इस कैंडल की रेंज के अंदर ये दो कैंडल्स हमारी बनी है। प्रीवियसली हमने देखा कि प्राइस अपने हाई को ब्रेक नहीं कर रहा है एंड लो को अपसाइड की तरफ शिफ्ट। तो क्या हम ये मान सकते हैं अगर प्राइस ने ट्वेंटी एथ की कैंडल के हाई के ऊपर जाकर के कोई हरकत दिखाई तो बहुत ज़्यादा चांस है कि प्राइस हमारा सिक्स नवंबर की कैंडल के हाई को ही ब्रेक कर दे ऊपर की तरफ। लाइन से याद रख, सारी लाइन से याद रखना कि कहाँ से कौन सी लाइन। अब हम लोग लोअर टाइम फ्रेम पर चले। लोअर टाइम फ्रेम पर देखो क्या हो रहा है। ये कल का हाई था हमारा, सारी कैंडल्स को हम रिमूव करते हैं। ये हमारी कल की कैंडल का हाई था, कल के, आ, कल का डे हाई था ये वाला। अगर प्राइस इस वाली कैंडल की रेंज के ऊपर जाकर के ट्रेड कर रहा है तो बहुत ज़्यादा चांस है कि प्राइस फिर हमारा थ्री टू सेवन सिक्स को भी अपसाइड की तरफ ब्रेक कर दे। अब हमें ये देखना होगा कि थ्री टू थ्री सेवन यहाँ पर क्या हरकतें हुई हैं। अब यूं ही तो यहाँ पर एग्जीक्यूशन नहीं हो जाएगा क्योंकि ये तो स्विंग है। अब हमने क्या देखा कि यहाँ पर भी एक काम करते हैं, एक स्विंग बनने देते हैं, क्योंकि मे बी चांस है कि प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ जाए और वापस से गिर जाए। बट अगर यहाँ पर कोई स्विंग बना और वो स्विंग टूट गया ऊपर की तरफ तो फिर हम काम कर सकते हैं। तो इस वजह से हमने क्या किया कि यहाँ पर इस स्विंग को हमने मार्क, प्राइस क्या है three two four nine point six zero, exact यही हमारा एंट्री पॉइंट है। स्टॉप लॉस हमने क्या लगाया, जिस कैंडल ने three, three, nine thirty five की कैंडल का हाई ब्रेक किया, नाइन फोर्टी फाइव की कैंडल, हमने नाइन फोर्टी फाइव के नीचे अपना स्टॉप लॉस लगा दिया। अब आपको नाइन फोर्टी फाइव की कैंडल की इंपॉर्टेंस पता ही होगा, बहुत स्ट्रॉन्ग कैंडल हो। हमने जस्ट इस वाली कैंडल के नीचे अपना ट्रेड और टारगेट हमने क्या बताया था आपको अभी दस, यहाँ ये अपना टारगेट पॉइंट है। सो अभी जस्ट हुआ क्या है कि प्राइस ने इस ब्लैक वाली कैंडल, ये जो ब्लैक वाली कैंडल है ना, यहाँ पर एक ब्रेकआउट दिखाया था, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट दिखाए थे एंड प्राइस वहीं से साइड, लेकिन अप साइड की तरफ देखो लगातार इसमें वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, ये रुकने वाला है नहीं। हमें लग रहा है कि ये तीन हज़ार तीन सौ दस के ऊपर भी पंद्रह बीस तक जा सकता है। तो टारगेट्स तो अपने लगभग लगभग कंप्लीट ही हो गए। आई होप कि ये समझ में आएगा, ये लोअर टाइम फ्रेम की रीडिंग्स, हायर टाइम फ्रेम की रीडिंग्स ये समझ में आई होंगे। हमने कुछ नहीं किया, सिर्फ डे टाइम फ्रेम पर अपना एक एरिया मार्क किया। एरिया मार्क करने के लिए हमने कैंडल्स से कैंडल्स को कोरिलेट किया, वॉल्यूम्स के कंफर्मेशंस लिए, प्राइस के कंफर्मेशंस लिए, उन्हें रीड किया, समझा। कभी भी किसी भी स्टॉक को जब आप ट्रेड करो ना, उसका एक पॉइंट ऑफ एक्शन जरूर निकालो जहां पर मूव आने की एक्सपेक्टेशन सबसे ज्यादा होती है चार्ट्स की। एक प्राइस है, कोई भी एक चार्ट है, यहाँ से गिर रहा है बार बार, ऊपर जा रहा है, ये गिर रहा है और फिर ये अपसाइड की तरफ चला गया, ठीक है, अगेन अप अगेन डाउन। अब आप एक बात बताओ, हम ये देख रहे हैं कि प्राइस सिर्फ एक ही लाइन से अपने आप को बार बार रिजेक्ट कर रहा है। अब जब हम ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे तो चांसेस किधर के हैं, किस जगह से ट्रेड करने के सबसे ज्यादा चांसेस हैं। अगर हम यहाँ से ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे तो वन साइड मूव हमें मिलेगा ना। अब हम यहाँ से ट्रेड कर रहे हैं, इस एक जगह से ट्रेड कर रहे हैं, यहाँ से कर रहे हैं, यहाँ से कर रहे हैं, तो ये तो खराब है, ये हमारे ट्रेड्स को बिगाड़ देगा। वेट करो, प्राइस का अपने लेवल पर आने का वेट करो, नहीं आया कोई बात, ये सिर्फ एक डर का माहौल है। जो ही ब्लैक कैंडल्स आप देख वे निकालेगा। हमारी ये ग्रीन वाली कैंडल बहुत इंपॉर्टेंट है, हमें इतना पता, जितनी भी बातें अभी हमने बताई हैं उनको ध्यान रखना। ब्रेकआउट होने से पहले के सिम्टम्स ये बहुत जरूरी है। हायर टाइम फ्रेम पर हमने देखा ना, अब आप लोअर टाइम फ्रेम पर चलो हम आपको एक, एक चीज़ और दिखाते हैं। जैसे नाइन फुट, नाइन फिफ्टीन की कैंडल है, ये वाली कैंडल नाइन फिफ्टीन के ऊपर क्या हो रहा है, एक ब्रेकआउट हुआ, हमारी डे की सबसे पहली रेड कैंडल, इसको मार्केट ने ऊपर की तरफ ब्रेक कर दिया। फिर से देखो एक ये कैंडल, इसे अप साइड की तरफ ब्रेक कर दिया गया, फिर से एक स्विंग लगा, अगेन हाई। अब हम देख रहे हैं कि प्राइस मॉर्निंग से ही अपने स्विंग को अप साइड की तरफ ब्रेक कर रहा है। हमें ब्रेकआउट्स कौन से चाहिए थे, लगभग हमारा डे टाइम फ्रेम का एरिया तो ये वाला था, हमें इस कैंडल के ब्रेकआउट चाहिए थे, वो हो गए। लेकिन इसके सिम्टम्स आपको जो समझ में आते हैं ना, वो थोड़ा सा पहले से समझ में आए। लेकिन हमें ब्रेकआउट चाहिए थे कौन सी कैंडल के, डेली टाइम फ्रेम पर आ जाओ आप, हमें इस वाली कैंडल के ब्रेकआउट चाहिए। प्राइस क्या है, चलिए छोड़िए, हम इसको मार्क कर लेते हैं, सिर्फ इसी को मार्क करते हैं। अब ब्रेकआउट तो हमें थ्री टू फोर टू का चाहिए, लेकिन सिम्टम्स आपको उसके पहले समझ में आने लगते हैं। हमने बताया था ना अभी, लोज अप साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, लो अप साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, लोज अप साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, ऊपर की तरफ मार्केट जा रही है। एंड यहाँ पर हो क्या रहा है, रेजिस्टेंस को ब्रेक किया जा रहा है। ये गया, वापस से देखो सपोर्ट क्या बना, रेजिस्टेंस फिर ब्रेक हो गए, ये वाले, ये वाले, अगेन एक स्विंग था यहाँ पर एंड एक स्विंग था ये यहाँ, और सबके जो ब्रेकआउट हुए वो विथ VOLUME हुए। इतना सब अगर हो रहा है और अगर प्रीवियस स्विंग भी हमारा ब्रेक हो गया तो फिर जो ब्रेकआउट हमें चाहिए थ्री टू फोर टू का, ये भी ब्रेकआउट हो जाए। इस चीज़ का ध्यान रखो, आप कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट कर लोगे। हाँ, जब हम ये आपसे बोल रहे हैं कि ब्रेकआउट होने से पहले का स्ट्रक्चर, तो एक सिस्टम ऐसा है कि जिसमें हम लोग ब्रेकआउट होने से पहले ही अपनी एंट्री बना लेते हैं। लेकिन आज का जो ट्रेड था, ब्रेकआउट हो जाने के बाद हमने एक कंफर्मेशन का वेट किया और इस वाले स्विंग पर अपनी एंट्री ली। लेकिन बहुत सारे केसेस में होता है कि यहाँ पर भी एंट्री ले सकते थे नीचे की तरफ, लेकिन ये बहुत अर्ली हो जाता है। जनरली हमने जितने बजे अपनी एंट्री ली है, टेक्निकली हमने बहुत सही एंट्री ली है, और यहाँ फॉर्मेशंस जो बनी वो बहुत अर्ली फॉर्मेशंस, इतनी अर्ली फॉर्मेशंस को हम वैलिड फॉर्मेशंस मानते ही नहीं है। जो भी हम बोल रहे थे ना कि ऑप्शंस में यहाँ पर तो सब लोग प्रॉफिट निकाल करके बुक करके बैठ जाते हैं, उनका हो गया, पता नहीं कैसे कहाँ से किस तरह से होता है, लेकिन वो बुक हो गया। अब यहाँ पर कंफर्मेशन ही नहीं मिलती, मॉर्निंग में इतनी वोलेटिलिटी होती है, जो अर्ली फॉर्मेशंस होती है उसको हम वैलिड फॉर्मेशन नहीं मानते। तो प्रॉपर उस टाइम का और उस फॉर्मेशंस के बन जाने का हमने प्रॉपर वेट किया और यहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट किया। लेकिन हाँ, ये हरकतें जो नीचे की तरफ हुई हैं, थोड़ा सा मार्केट सस्टेन करती एंड यहाँ पर फिर हम अपना आराम से ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते थे। लेकिन एक अचानक से एक ब्रेकआउट हुआ, सो यहाँ पर ब्रेकआउट के बाद में जो कंफर्मेशंस मिली हैं उससे फिर हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया। लेकिन ब्रेकआउट से होने के पहले की जो कंफर्मेशंस थी ना वो भी बहुत थी। So moral of the story कि कोई भी ब्रेकआउट जो कि अभी नहीं हुआ है उसके पहले मार्केट थोड़ा थोड़ा हिंट देना शुरू कर देती है, उन हिंट्स को पहचान। प्राइस रेजिस्टेंस बनाएगा एंड उस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट करेगा, सपोर्ट प्रोटेक्ट करेगा, जैसे कि यहाँ से ये सपोर्ट है, सपोर्ट प्रोटेक्ट, और जो रेजिस्टेंस है रेजिस्टेंस ब्रेक हो रहा है, रेजिस्टेंस ब्रेक हो रहा है, यहाँ पर जो रेजिस्टेंस है वो ब्रेक हो रहा है। अब जिन्हें चार्ट्स देखना नहीं आता उन्हें तो ये सिर्फ लाइंस लगेंगी, लेकिन अगर आप देख रहे हो, हैबिचुअल हो चार्ट्स देखने के, रीड करने के, तो आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ पर चल क्या रहा है। यहाँ पर higher high higher lows, higher high higher lows, higher high higher lows. ये इतनी बड़ी जो कैंडल है ना, ये ब्लैक कैंडल, ये सिर्फ हमारे टारगेट देने की तैयारी है। <laughs> सो, अभी का प्रॉफिट एक बार फटाक से हम लोग देख लेते हैं। पोजीशन बुक को बार बार ओपन करना सही नहीं लगता, सो, जब भी मन कर तो ओपन करके देख लिया। और पूरा रनिंग ट्रेड रहेगा तो दो या तीन बार हम देख लेते हैं, बाकी फोकस हमारा चार्ट पर ही रहता है। करीब ट्वेंटी नाइन थाउजेंड के अराउंड का है। थर्टी थाउजेंड बहुत देर से सोच रहे हैं कि थर्टी टच कर जाओ तो हम यहाँ से निकल जाएँ, बट अब नहीं हमको लग रहा है, क्योंकि जो प्राइस हमारा है हमें लग रहा है कि मार्केट वहीं पर कहीं क्लोज हो जाएगी। जितना मार्केट दे लो, चुपचाप वहाँ से निकल लो। स्पेशली हमारा आज का दिन तो मेरे लिए एक स्पेशल डे है, क्योंकि थ्री थाउजेंड का रिस्क बहुत दिन से हम होल्ड करे थे, आज उसको ब्रेक करके हमने फाइव थाउजेंड किया। अब हमारा सालों तक यही रिस्क रहेगा, हम इसको बढ़ाने वाले नहीं हैं, सेम रिस्क कंटिन्यू होगा। मार्किंग फिर से हम रिपीट कर दें इसमें। एंट्री अपनी यहाँ पर स्टॉप लॉस 945 की कैंडल के नीचे, जस्ट रेड वाली कैंडल हमारे स्टॉप लॉस ये, एंड टारगेट तीन सौ दस रुपये के ऊपर था, यहाँ करें। वेट करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन थोड़ा सा एक मूव आएगा तो बाहर निकल जाएंगे हम लोग। सो थैंक्स, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हुए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप वो भी ज्वाइन कर सकते हो। बहुत सारी चीज़ें हैं जो वहाँ पर हम शेयर करें। And I hope we will meet again.